Madhya Pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री Shivraj singh chouhan के बेटे कार्तिकेय चौहान का एक बड़ा बयान सामने आया है। बता दें कि कार्तिकेय चौहान शुक्रवार को जिले के भेरुंदा के कोसमी में विकसित भारत संकल्प यात्रा में शामिल हुए। इस दौरान उन्होंने यात्रा में शामिल जनता को संबोधित करते हुए बड़ा बयान दे दिया। उन्होंने कहा कि आपसे किए हुए वादे निभाने के लिए अगर अपनी सरकार से भी लड़ना पड़ा तो उसके लिए भी कार्तिकेय तैयार है। मैं नेता नहीं हूँ, मेरा राजनीति में आने का कोई मन नहीं है। पापा नहीं, मैं आपसे वोट मांगने आया था। आपसे किए हुए वादे पूरे करने के लिए अगर मुझे सरकार से भी लड़ना पड़ा तो उसके लिए भी कार्तिकेय पीछे नहीं हटेगा। हालांकि इसकी नौबत नहीं आएगी, सरकार अपनी है, सभी वादे पूरे होंगे। कार्तिकेय चौहान ने आगे कहा कि आपके भैया शिवराज ने इस चुनाव में इतनी मेहनत की जो किसी के लिए भी संभव नहीं है। आपको गर्व होना चाहिए, हमारे बीच के व्यक्ति ने 20 साल की सरकार के बाद फिर से सरकार बनाई है। राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना सहित कई सारे राज्यों में चुनाव हुए, सारे राज्यों में सरकार पलट गई, सरकार गिर गई, कहीं कांग्रेस तो कहीं कोई और सरकार आई, मगर मध्य प्रदेश केवल एक ऐसा राज्य था जहां 20 साल की सत्ता के बाद सरकार लौटने के साथ ही प्रचंड बहुमत से आई है। कार्तिकेय चौहान ने कहा कि पिछले चुनाव में 15 साल सरकार के हो गए थे, उसके बाद भी आपके भैया ने इतने कांटे की टक्कर दी थी, कुछ ही सीटों से हम रह गए थे, छोटी सी कसक रह गई और हम सरकार नहीं बना पाए, कांग्रेस की सरकार बन गई। लेकिन कुछ समय बाद कांग्रेस की सरकार गिर गई और हमारी सरकार आई, तो पार्टी और शीघ्र नेतृत्व के फैसले करते हुए मुख्यमंत्री शिवराज जी को चुना। सरकार बना नहीं पाए थे, लेकिन पार्टी ने मौका देते हुए Shivraj singh chouhan को मुख्यमंत्री बनाया। मन में एक बात रह गई थी कि सरकार नहीं बना पाए, फिर भी मुख्यमंत्री बनाया। अब 2020 का हिसाब 2023 के चुनाव में पूरा करके वापस कर दिया, प्रचंड बहुमत से सरकार बनाई है। और आखिर में कार्तिकेय चौहान ने कहा कि एक चीज याद रखना, ये जो पावर है ना, ताकत किसी पद में नहीं होती, पावर व्यक्ति में होती है। आपने जो ताकत दी उसकी वजह से 18 साल तक आपके बीच का व्यक्ति मुख्यमंत्री के पद पर विराजमान रहा। मध्य प्रदेश में किसी भी कोने में चले जाओ, आज भी जनता के दिल के सिंहासन पर केवल एक ही व्यक्ति विराजमान है। मैं मानता हूं कि उससे बड़ी ताकत पूरे देश में, दुनिया में कहीं नहीं हो सकती। जब तक आप ये ताकत आपके नेता को देते रहेंगे तब तक उनके स्वाभिमान के साथ खिलवाड़ नहीं हो सकता और वह आपके स्वाभिमान के साथ कोई खिलवाड़ नहीं होने देंगे। बहरहाल कार्तिकेय के इस बयान पे आपका क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताइए और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तब तक के लिए देखते रहिए इंडिया न्यूज़।